Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो हमारी भारत की खोज बुक है उसके जो लास्ट के Question/Answers हैं ना, वो देखने वाले हैं अब हम। तो पहला क्वेश्चन है, आखिर ये भारत है क्या? अतीत में यह किस विशेषता का प्रतिनिधित्व करता था? तो भारत क्या है, जैसे भारत की खोज ही चैप्टर है, हमें बताया गया है कि भारत में क्या-क्या हुआ है। तो अतीत में यानी कि पास्ट में किस विशेषता का प्रतिनिधित्व करता है, मतलब ऐसी इसकी कौन सी स्पेशलिटी है जो सिर्फ इसमें है, मतलब किस स्पेशलिटी का ये लीडर है, क्या अच्छी चीज़ है भारत में। अपने उसने अपनी प्राचीन शक्ति को कैसे खो दिया? मतलब पहले तो भारत देश बहुत ज़्यादा महान हुआ करता था और बहुत मतलब वर्ल्ड का लीडर हुआ करता था, तो फिर ये शक्ति भारत से कैसे चली गई, कैसे ये गुलाम बन गया? क्या उसने इस शक्ति को पूरी तरह खो दिया है? क्या सब कुछ खत्म हो चुका है? विशाल जनसंख्या का बसेरा होने के अलावा क्या आज उसके पास ऐसा कुछ बचा है जिसे जानदार कहा जा सके? तो इतनी जनसंख्या है, ठीक है, पर इसके अलावा क्या कुछ और इम्पोर्टेंट बचा है इस देश में? ये प्रश्न अध्याय दो के शुरुआती हिस्से के लिए है। अब तक आप पूरी पुस्तक पढ़ चुके होंगे, आपके विचार से इन प्रश्नों के उत्तर क्या होंगे? तो उसका आंसर देना है। देखिए, भारत एक प्राचीनतम देश है, मतलब बहुत पुराना देश है। भारत की सभ्यता और संस्कृति की महानता शुरू से वर्तमान तक विश्व प्रसिद्ध रही है। यही कारण है कि हन, शंक, कुषाण, मंगोल, तुर्क, यूनानी, मुस्लिम, अंग्रेज जातियों के आक्रमणों व शासन के बावजूद भी इसकी सत्ता को कोई नहीं मिटा सका। इसी से प्रेरित होकर कवि इकबाल ने ये शब्द कहे, यूनान, मिस्र, रोमा सब मिट गए जहाँ से, अब तक मकर है बाकी नामो निशा हमारा। तो देखिए इसमें क्या है, इसमें बताया गया है कि हमारे देश पर बहुत ज़्यादा अटैक्स हुए। तो देखिए अटैक किस जगह पर होता है, जिस जगह पे कोई वैल्यू हो, कोई इंपॉर्टेंस थी हमारे देश की, तभी तो पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर आकर के बसना चाहते थे, है ना। तो जैसे कि हुन्स हो गए, शाकाज हो गए, कुषाण, मंगोल, तुर्की, यूनानी, अंग्रेज़ क्यों आए? क्योंकि हमारे देश के पास इन्हें देने के लिए कुछ था। और फिर आगे बताते हैं कि कितने देश थे जो पहले बहुत ही बड़े थे, मतलब अब ख़त्म हो चुके हैं, अब उनकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं। जैसे यूनान, मिस्र, रोम, ये सभ्यताएं बहुत बड़ी थी बट अब ख़त्म हो चुकी हैं। मगर ये जो हिंदुस्तान हमारा देश है ये आज भी बना हुआ है सदियों से, तो कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस तो इस देश में है, कुछ कोई बात तो ज़रूर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपके अनुसार, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपके अनुसार भारत यूरोप की तुलना में तकनीकी विकास की दौड़ में क्यों पिछड़ गया था? तो यूरोप में टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट काफ़ी ज़्यादा हो गए थे हमारे देश के कंपैरिजन में, तो ऐसा क्यों हुआ था? कि इसका आंसर ये है कि सत्रहवीं शताब्दी यानी कि जो सेवनटीन सेंचुरी थी ना, उसके स्टार्टिंग में इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति यानी कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, वहाँ पे फैक्ट्रीज, मशीन, मतलब फैक्ट्रीज बहुत ज़्यादा लगने लगी थी इंग्लैंड में।
तो वहाँ पे औद्योगिक क्रांति आरंभ हुई, जबकि विश्व पुनर्जागरण पंद्रहवीं शताब्दी में हो चुका था। तो विश्व पुनर्जागरण मतलब जो रेनेसा का पीरियड था, वहाँ पे जो मतलब पुरानी प्रथाएँ हुआ करती थी इंग्लैंड में, वो काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा उसमें बदलाव आ चुका था रेनेसा के टाइम पर। सेवनटीन सेंचुरी इंग्लैंड में जो था वो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आ चुका था। फिफ्टीन सेंचुरी में वहाँ पे रेनेसा मतलब पुनर्जागरण, लोग काफ़ी ज़्यादा समझदार होने लगे थे और वहाँ पे चीज़ें बदलने लगी थी। तो वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन आ गया था काफ़ी ज़्यादा, है ना। भारत में इस समय निरंतर उत्तरी भारत से आक्रमण हो रहे थे, जिसके कारण सभी संसाधनों के होते हुए भी भारत वैज्ञानिक खोजों और आविष्कारों की ओर ध्यान केंद्रित ना कर सका और यूरोप की तुलना में तकनीकी विकास की दौड़ में पिछड़ गया। तो देखिए वहाँ पर सेवनटीन सेंचुरी में, फिफ्टीन सेंचुरी में ही कितने ज़्यादा इन्वेंशन हो रहे थे और हमारे देश के नॉर्थ इंडिया पे क्या हो रहा था, फॉरेन अटैक्स हो रहे थे, बाहर से आकर के लोग हमारे देश को जीतने की कोशिश कर रहे थे, बहुत ज़्यादा जंग हो रही थी हमारे देश में, लड़ाइयाँ चल रही थी। तो भाई जहाँ पर शांति नहीं होगी वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल या फिर साइंटिफिक एडवांसमेंट होना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम होता है। तो इसलिए हमारे देश में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन नहीं आ पाया, क्योंकि यहाँ का जो एनवायरनमेंट था ना बहुत ज़्यादा हॉस्टाइल था, बहुत ज़्यादा आक्रमण हमारे देश पे दूसरे देश कर रहे थे, खूब इंटरनली भी काफ़ी लड़ाइयाँ चल रही थी देश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ने, नेहरू जी ने कहा कि मेरे ख्याल से हम सबके मन में अपनी मातृभूमि की अलग-अलग तस्वीरें हैं और कोई दो आदमी बिल्कुल एक जैसा नहीं सोच सकते। अब आप बताइए कि आपके मन में अपनी मातृभूमि की कैसी तस्वीर है। तो नेहरू जी एक जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में कहते हैं कि नेहरू कहते हैं कि हर पर्सन अपने देश के बारे में अलग-अलग तरीके से सोचता है और कोई दो लोग एक जैसा हो सकता है ना सोचते हो। तो आपकी अपने जो मदरलैंड है, आपका देश है, उसके लिए आपके अंद-, आपके मन में क्या तस्वीर है वो बताना है। तो इसका आंसर है, हमारे हृदय में मातृभूमि के प्रति सम्मानजनक और ममतामयी अस्तित्व कायम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने साथियों से चर्चा करके पता करो कि उनकी मातृभूमि की तस्वीर कैसी है और आपकी और उनकी तस्वीर में क्या समानताएं हैं। तो आप अपनी मदरलैंड के बारे में क्या सोचते हैं और आपके फ्रेंड्स क्या सोचते हैं और आपके और उनके बीच में क्या-क्या सिमिलैरिटीज़ हैं ये बताना है। तो मैंने अपने साथियों से मातृभूमि की तस्वीर की चर्चा की तो पाया कि उनके की कुछ के मन में मातृभूमि का सकारात्मक रूप है, लेकिन कुछ के मन में अपने देश के प्रति शंकाएं भी हैं। तो जब अपने फ्रेंड से डिस्कस किया तो कुछ लोग तो सोचते हैं कि हाँ देश बहुत अच्छा है, बट कुछ लोग में कुछ कन्फ्यूजन है। ऐसा इस कारण से है क्योंकि उनके मन में पश्चिमी सभ्यता का आवरण है। तो मतलब वो कुछ लोग वेस्टर्न सिविलाइजेशन को अपने देश से ज़्यादा अच्छा मानते हैं, इस तरीके की बातें हैं उनके मन में। Next question, question number four है, जवाहरलाल नेहरू ने कहा यह बात दिलचस्प है कि भारत अपनी कहानी की इस बोर बेला में है, हमें एक नन्हे बच्चे की तरह नहीं बल्कि अनेक रूपों में विकसित सयाने रूप में दिखाई पड़ता है। उन्होंने भारत के विषय में ऐसा क्यों और किस संदर्भ में कहा? तो नेहरू जी कहते हैं कि एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग है कि भारत कभी-कभी तो अपने ऐसा लगता है कि अभी अभी स्टार्ट हुआ है और कभी-कभी ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा मैच्योर हो चुका है। ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों लगता है हमें? तो जवाहरलाल नेहरू का यह कहना कि यह बात दिलचस्प है कि भारत अपनी कहानी की इस भोर बेला, भोर का मतलब होता है सुबह सुबह, तो कभी लगता है कि एकदम शुरुआत हुई है, भोर बेला में ही हमें एक नन्हे बच्चे की तरह नहीं बल्कि अपने रूपों में विकसित सियाने रूप में दिखाई पड़ता है। मतलब स्टार्टिंग में ही हमारे देश में ऐसा लगता है कि कितना ज़्यादा विकास हो गया था। ऐसा क्यों कहा उन्होंने, नेहरू जी ने? यह सही है क्योंकि भारत की सभ्यता व संस्कृति विश्वविख्यात प्राचीनतम सभ्यता है। यह विश्व में विश्व गुरु के नाम से भी प्रसिद्ध रहा। इसका उत्तरोत्तर विकास सिद्ध करता है कि उसने अतीत के विभिन्न आयाम देखे, गणित विज्ञान, खगोल शास्त्र, ज्योतिष, औषध विज्ञान व ललित कलाओं के रूप में अत्यंत विकसित देश था। तो हमारे देश में ना जो पास्ट में काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हुए हैं, चाहे साइंस हो, मैथ्स हो, एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोलॉजी, हर चीज़ में हमारा देश बहुत ज़्यादा आगे था। तो इसलिए नेहरू जी कहते हैं कि शुरुआत से ही हमारे देश की जो भोर बेला थी, मतलब शुरू से ही हमारा देश मैच्योर था, काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी आगे बढ़ा हुआ था और हमारे देश को लोग विश्व गुरु के नाम, मतलब वर्ल्ड लीडर के तौर पर जानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के अंत के बारे में अनेक विद्वानों के कई मत हैं। आपके अनुसार इस सभ्यता का अंत कैसे हुआ होगा, तर्क सहित लिखिए। तो जो इंडस वैली सिविलाइजेशन या सिंधु घाटी सभ्यता का किस तरीके से अंत हुआ होगा, ऐसे लोग अलग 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 थ्योरीज हैं, आपके अकॉर्डिंग क्या सही है? तो आंसर देखिए, सिंधु घाटी का अंत कैसे हुआ होगा इसके बारे में कोई स्पष्ट विचार नहीं है। अनुमानतः कहा जाता है कि भूकंप, बाढ़ व मौसम के प्रभाव के कारण इसका अंत हुआ होगा, कि शायद भूकंप आ गई हो या बाढ़ आ गई हो या फिर कोई मौसम बहुत ही ज़्यादा खराब होने लगा हो वहाँ का, है ना। हम अपने विचार के अनुसार कह सकते हैं कि सिंधु नदी अपने प्रकोप व बाढ़ के लिए प्रसिद्ध थी। तो हो सकता है सिंधु नदी में बहुत ज़्यादा बाढ़ आ गई हो, जब भी उसमें बाढ़ आती तो गांव के गांव अपने साथ बहा ले जाती। सिंधु घाटी भी इसी नदी की चपेट में आई होगी और उसका अस्तित्व समाप्त हो गया होगा। तो हो सकता है कि बाढ़ आई हो, क्योंकि बाढ़ आती है जब नदियों में तो वो गांव के गांव ख़त्म कर देती हैं। तो शायद सिंधु घाटी सभ्यता में भी यही हुआ हो कि बहुत ही भयंकर सिंधु घाटी पे सिंधु नदी पे बाढ़ आई हो और सिंधु घाटी सभ्यता अपने पतन की ओर बढ़ गई हो आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपनिषदों के बार में बार बार कहा गया है कि शरीर स्वस्थ हो, मन स्वच्छ हो और तन मन दोनों अनुशासन में रहें। आप अपने दैनिक क्रियाकलापों में इसे कितना लागू कर पाते हैं, लिखिए। तो हमारे जो उपनिषद है उसमें क्या कहता है कि शरीर जो है, हमारी बॉडी जो है वो हेल्दी होनी चाहिए, हमारा माइंड जो है वो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, यानी कि साफ होना चाहिए, और हमारा तन मन जो है यानी कि माइंड और हमारी बॉडी एक डिसिप्लिन में रहनी चाहिए। तो आप इन सब चीज़ों को किस तरीके से और कितना फॉलो कर पाते हैं? तो देखिए इसका आंसर है, उपनिषदों का यह कहना कि शरीर स्वस्थ हो, मन स्वच्छ हो और तन मन दोनों अनुशासन अनुशासन में रहे, यह शत प्रतिशत सत्य है। मतलब हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही बात है, क्योंकि शरीर स्वस्थ होगा तो हम सभी कार्य सही रूप से कर पाएंगे, मन स्वच्छ होगा तो कार्य करने में दिलचस्पी लेंगे। विद्वानों का भी कहना है शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, अर्थात स्वस्थ शरीर के माध्यम से सब प्रकार के कर्म व धर्म सिद्ध हो जाते हैं।
हम भी अपने दैनिक क्रियाकलापों में ऐसे कार्य करने का प्रयास करते हैं जिससे शरीर व मन को स्वस्थ बना सकें। इस हेतु योग, व्यायाम, ध्यान जैसे कार्य नित्य करते हैं। तो देखिए क्या है इसमें कि अगर हमारा शरीर स्वस्थ होगा तो ही कोई काम हम अच्छे से कर पाएंगे, मतलब हमारा माइंड बैलेंस हो, परेशान ना हो हम, हमारी हेल्थ अच्छी हो, तभी किसी काम में को कर भी पाते हैं और उस काम को करने में मन भी लगता है। इस सब के लिए एक तो हमें हेल्दी डाइट खाना अच्छा खाना चाहिए और एक्सरसाइज करनी चाहिए, इससे हमारा हेल्थ और बॉडी हेल्थ मतलब बॉडी एंड माइंड दोनों फिट रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेहरू जी ने कहा कि इतिहास की उपेक्षा के परिणाम अच्छे नहीं हुए। आपके अनुसार इतिहास लेखन में क्या-क्या शामिल किया जाना चाहिए? किस एक सूची बनाइए और उस पर कक्षा में अपने साथियों और अध्यापकों से चर्चा कीजिए। तो इतिहास की उपेक्षा, उपेक्षा करने का मतलब होता है इतिहास को ख़राब तरीके से देखना, ये नहीं किया जाना चाहिए। तो आपके अकॉर्डिंग इतिहास में, हिस्ट्री में क्या-क्या शामिल करना चाहिए? तो आंसर है, इतिहास अतीत का दर्पण होता है जिससे हम अच्छे और बुरे का ज्ञान प्राप्त कर वर्तमान और भविष्य को सुधारते हैं। तो इतिहास जो है वो क्या होता है, हमारी लाइफ का ही एक हिस्सा होता है ना कि भाई जो पास्ट में गलतियां हुई या जो अच्छी चीज़ें हुई उसके हिसाब से हमारा प्रेजेंट और फ्यूचर और अच्छा बन सके। इसके, इसके साथ ही ऐतिहासिक गलतियों की पुनरावृत्ति रोककर नए आयामों की ओर बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। मतलब इतिहास में जो गलतियां हुई पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति मतलब इतिहास में जो गलत हुआ है वो दोबारा ना करें, है ना। लेकिन आज की पीढ़ी ऐतिहासिक तथ्यों से आंखें मूंद कर अपने वर्तमान व भविष्य को बिगाड़ बैठती है। इसलिए कहा गया है कि इतिहास की उपेक्षा घातक होती है। हमारी दृष्टि में इतिहास में सामयिक घटनाओं के साथ साथ तथ्य, उस समय की विशेषताओं, सामाजिक, धार्मिक व आर्थिक स्वरूप और उसके गुण दोष, इसके अतिरिक्त सांस्कृतिक मूल्यों को भी शामिल किया जाना चाहिए ताकि आने वाली पीढ़ियां इतिहास से अनुभव प्राप्त कर अपने वर्तमान भविष्य को सही मोड़ दे सकें। तो देखिए इसमें क्या है कि जो आज की पीढ़ी है या फिर कोई भी अगर इतिहास के बारे में नहीं पढ़ता है या फिर अपने कहते हैं ना कि पास्ट से सीख नहीं लेता है तो हो सकता है फ्यूचर में वही गलतियाँ रिपीट कर सकें। इसलिए हमें पास्ट को पढ़ना चाहिए और पास्ट को ही सिर्फ फैक्ट्स के अकॉर्डिंग नहीं, उस समय वहाँ की जो सोशल कंडीशन थी कि उस समय उस एरिया में उस धार या फिर कौन सा धर्म चल रहा था, वहाँ के समाज में क्या चल रहा था, वहाँ पे इकोनॉमी कैसी थी, आर्थिक रूप से कैसा था, हर चीज़ों को कंबाइंड रूप में हम लोग को पढ़कर समझकर अपने फ्यूचर में और अपने प्रेजेंट में अप्लाई करना चाहिए ताकि हम बैलेंस लाइफ जी सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें अरब में ही ऐसी सभ्यता और संस्कृति की शुरुआत दिखाई पड़ती है जो तमाम परिवर्तनों के बावजूद आज भी बनी हुई है। आज की भारतीय संस्कृति की ऐसी कौन-कौन सी बातें, चीज़ें हैं जो हज़ारों साल पहले से चली आ रही हैं? आपस में चर्चा करके बताइए। तो देखिए हमें स्टार्टिंग से ही ऐसी सभ्यता या कल्चर की शुरुआत दिखाई पड़ती है अपने देश में जो बहुत सारे चेंजेस के बाद बन के आई है। मतलब हमारे देश में पास से अगर हम देखें तो बहुत सारे बदलाव हुए हैं और ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें आपको दिखती हैं वो बताना है।
तो देखिए, नेहरू जी का कहना है कि हमें आरंभ में ही एक ऐसी सभ्यता और संस्कृति की शुरुआत दिखाई पड़ती है जो तमाम परिवर्तनों के बावजूद आज भी बनी हुई है। ये बात गलत नहीं है। यदि आज भी हम देखेंगे तो पाएंगे कि सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह, आस्तिक भाव, गुरुजनों का सम्मान, मातृभूमि की रक्षा, अतिथि सत्कार की भावना हमारे पौराणिक युग से लेकर ऐतिहासिक वातावरण व समकालीन युग तक उसकी परंपरा ज्यों की तो बनी हुई है। तो बहुत सारी परंपराएं हैं जो हमारे देश में पहले भी चल रही थी, वो आज भी चल रही हैं। जैसे कि सत्य को, ट्रुथ को सबसे बड़ा माना जाता है, नॉन वायलेंस को सबसे बड़ा माना जाता है कि बिना किसी पे अटैक मत करो, लड़ाई झगड़ा मत करो, है ना। और आस्तिक भाव यानी कि भगवान को मानना, अपरिग्रह और बड़ों का सम्मान करना, अपने देश की रक्षा करना, गेस्ट से अच्छे से बिहेव करना, ये सारी की सारी चीज़ें पास से चली आ रही थी और आज भी हमारे देश में इनको फॉलो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपने पिछले साल सातवीं कक्षा में बाल महाभारत कथा पढ़ी थी। भारत की खोज में भी महाभारत के सार को सूत्रबद्ध करने का प्रयास किया गया है। दूसरों के साथ ऐसा आचरण नहीं करें जो तुम्हें खुद अपने लिए स्वीकार्य ना हो। आप अपने साथियों से कैसे व्यवहार की अपेक्षा करते हैं और स्वयं उनके प्रति कैसा व्यवहार करते हैं, चर्चा कीजिए। तो देखिए, महाभारत बाल महा मतलब है थी ना, सिक्स क्लास में रामायण, सेवन्थ क्लास में महाभारत और एट्थ में भारत की खोज आपकी सप्लीमेंट्री बुक है। तो उसमें महाभारत में हमें ये सीख मिलती है कि जैसा व्यवहार हमें खुद के लिए पसंद नहीं है, ऐसा व्यवहार हमें दूसरों से भी नहीं करना चाहिए। तो इसके बारे में आप लोगों को डिस्कस करना है। तो देखिए, महाभारत व भारत की खोज दोनों पुस्तकों में ही इस बात के धरातल पर सत्य है कि दूसरों के साथ ऐसा आचरण ना करो जो खुद के स्वीकारने स्वीकार्य ना हो। अपने मित्रों के साथ भी इसी विषय पर विचारों का आदान प्रदान जो है करना, मतलब इसमें क्या है, डिस्कशन है कि भाई हम लोग जैसा बिहेव खुद के लिए चाहते हैं ना, ऐसा ही बिहेव हमें दूसरों के साथ करना चाहिए। मतलब हमें कभी किसी के साथ ख़राब बिहेव नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम तो नहीं चाहते ना कि दूसरे हमसे ख़राब तरीके से बात करें, तो हमें भी ऐसा नहीं करना चाहिए, अच्छे से रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, प्राचीन काल से लेकर आज तक राजा या सरकार द्वारा ज़मीन और उत्पादन पर कर यानी कि टैक्स लगाया जाता रहा है। आजकल किन किन वस्तुओं और सेवाओं पर कर देते हैं, तो बहुत सारी आय कर यानी कि इनकम टैक्स और प्रॉपर्टी टैक्स है ना, और जो ये काफ़ी सारे होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह वैट, अब तो बहुत सारे टैक्स होते हैं, है ना, आयात निर्यात, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का टैक्स हो गया और बहुत सारे एंटरटेनमेंट टैक्स और ये वो, अब जीएसटी हो गया, तो काफ़ी सारे टैक्स होते हैं। तो आगे के जो क्वेश्चंस हैं ना बच्चों, वो हम लोग आगे आने वाले वीडियो में करेंगे। इसमें काफ़ी सारे चैप्टर में काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं थर्टी के अराउंड, तो अब आगे वीडियो में देखेंगे। Thank you.